नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं Eknews24। बिहार के लाल ishan kishan को आखिरकार आखिरी अल्टीमेटम मिल गई है। जी हां, ishan kishan को अब आखिरी फाइनल जवाब दे दिया गया है कि आपको करना होगा ये काम फिर से क्रिकेट खेलने के लिए, नहीं तो आप जा सकते हैं, दरवाजा खुला हुआ है। वो ishan kishan जो सभी के चेहरों पर मुस्कुराहट लाते थे, आखिरकार वो ishan kishan के साथ क्या कुछ हो गया कि अब उन्हें आखिरी अल्टीमेटम दी जा रही है। अब इसी मुद्दे पर हम बात करेंगे क्योंकि मुद्दा गंभीर है और बहुत बड़ा है। नंदन जी, किस तरीके से जो सबके चेहरों पर मुस्कान देता था उस ishan kishan को अब आखिरी अल्टीमेटम मिला है, किसके ओर से मिला है और क्या काम है जो उन्हें करना होगा फिर से क्रिकेट ग्राउंड पे दिखने के लिए?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि भारतीय टीम में अभी अभी इंडियन टीम में एक गलती की भी गुंजाइश नहीं मिलती है।
बिल्कुल।
आपको कारण बताते हैं कि हमारे पास इतने प्लेयर्स हैं, हमारे पास अच्छे खासे विकेट कीपर बैट्समैन हैं, ओपनर्स हैं, मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन हैं, टेल एंडर्स हैं, हमारे पास हर कोई है। यहाँ तक कि एक दो गलतियां होती है तो उनको हटाकर और नए प्लेयर को जगह दे दी जाती है, क्योंकि हमारे पास अभी ऑप्शन है, अच्छे खासे ऑप्शन है।
बिल्कुल। युवा, यंग युवाओं की अभी हमारे पास पूरी टीम है,
हम्म जैसे ishan kishan की जगह पर हमारे पास संजू सैमसन है, के एस भारत भी आए अभी, तो विकेट कीपर बल्लेबाज हमारे पास अभी सीमित है। यही कारण से ishan kishan को अभी कहा गया है कि आप अभी रेस्ट करो, लेकिन हम आपको आगे चलकर सेलेक्ट करेंगे। लेकिन यहाँ पर बात समझने वाली यह है कि अगर हम ishan kishan को परमानेंटली बिठा देंगे, टेम्परेरी ना कहकर ना कहकर हम यहाँ परमानेंटली इसलिए कह रहे हैं क्योंकि लगातार छह सात महीने एक साल से अगर आप उन्हें बिठाएंगे तो कहीं ना कहीं उनके खेल में गिरावट तो आएगी ही, टूटेगा ही।
मनोबल टूटेगा।
आप ऐसा कर सकते थे कि दो तीन सीरीज संजू सैमसन को खिलाते, फिर कुछ सीरीज ishan kishan को खिलाते, फिर के एस भारत को खिलाते। एक ही विकेट कीपर बल्लेबाज पर अगर आप चलिएगा तो आपका हाल वही हो जाएगा जो एक समय पर महेंद्र सिंह धोनी का हुआ था। आप समझिए, महेंद्र सिंह धोनी बहुत सही विकेट कीपर बल्लेबाज थे भारत के, लेकिन इंडिया उन पर इत, इस तरीके से डिपेंड हो गई थी, इंडियन मैनेजमेंट उन पर इस तरीके से डिपेंड हो गई थी कि महेंद्र सिंह धोनी को उन्होंने अपना सब कुछ मानकर चला था।
बिल्कुल। बिल्कुल।
उसका इस तरीके से उनको खामियाजा भुगतना पड़ा कि जब धोनी को चोट लगती थी, इंजर्ड होते थे, तो वहां पर हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं था। वहां पर हमारे पास अगर धोनी के बजाय हम कोई और देख पाते तो हमारे पास दिनेश कार्तिक थे, अंबाती रायडू थे, रॉबिन उथप्पा थे, लेकिन किसी को चांस ना मिलने के वजह से एक आईपीएल ही था कि लोग उनकी काबिलियत को देख सकते थे, लेकिन टू मच डिफरेंसेस हैं आईपीएल में और ओडीआई में।
बिल्कुल। अब, अब आखिरकार ishan kishan को क्या कुछ करना होगा क्योंकि उनका करियर इस वक्त खत्म होते हुए नजर आ रहा है।
देखिए, सबसे सबसे बड़ी बात है कि हमारा हमारे हेड कोच हैं आपके, देखिए rahuldravid, ठीक है, और आप एक टेस्ट प्लेयर को टी ट्वेंटी का कोच बना रहे हैं तो वो टेस्ट के हिसाब से ही थिंकिंग रखेंगे।
बिल्कुल।
कहीं ना कहीं आप समझिए कि 20 ओवर का और 5 दिन का अंतर तो लगता है ना। बी आज जो टेस्ट खेलते आए हैं शुरू से, जो वनडे वनडे तो ज़्यादा नहीं, टेस्ट खेलते आए हैं शुरू से, आप उनको टी ट्वेंटी का कोच बना दीजिएगा तो उसी हिसाब से सोचेंगे, उसी बेसिस पर सोचेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
ishan kishan की अगर फॉर्म की बात करें तो 40 से ऊपर 42 का एवरेज है, बयालीस दशमलव एक छः का एवरेज है उनका ओडीआई में, और उस ओडी उस एवरेज को आप नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आप समझिए कि सचिन तेंदुलकर जब रिटायर हुए तब उनका एवरेज अड़तालीस था, ज्यादा डिफरेंस नहीं, उनका अड़तालीस था, इनका बयालीस, सनत जयसूर्या का छत्तीस था, ठीक है, वो सब लेजेंड प्लेयर्स हैं।
बिल्कुल।
अगर हम बात करें और तो जैक कालिस है, उनका भी 40 के दशमलव था और 40 के अप्रोक्स, और गौतम गंभीर का भी और वीरेंद्र सहवाग का भी 40 के अप्रोक्स था, और वहीं ishan kishan का 42 एवरेज है। आप देखिए 42 एवरेज के बाद अगर इन्हें सीट पर बैठना पड़ रहा है, वो भी संजू सैमसन जिनका 36 से 37 का एवरेज है। उसके बाद आप समझिए कि जिस तरीके से ishan kishan को बिठाया गया है, विराट कोहली दो साल तक तीन साल तक फॉर्म में नहीं थे, लेकिन विराट कोहली को लगातार लगातार
लगातार मैच लगातार मैच में उतारा गया कि वो फॉर्म में आ जाए।
आ जाए। वहां पर हमारा हमारे साथ नुकसान क्या हुआ कि वहां पर हमने ऐसे ऐसे प्लेयर्स को खो दिया जो नंबर थ्री पर बल्लेबाजी कर सकते थे। बहुत प्लेयर्स थे हमारे पास, हमारे पास नीतीश राणा थे, आपको नाम याद होगा, उन हीटर को हमने खो दिया।
बिल्कुल।
सूर्य कुमार यादव को भी ओडीआई में हमने इस इसी वजह से खो दिया क्योंकि सूर्य कुमार यादव नंबर थ्री के बैट्समैन थे। अब वो उनको आप फोर पे फाइव पे सिक्स पर उतारिएगा तो उस हिसाब से खेल नहीं पाएंगे, और आप उस हिसाब जडेजा को भी नहीं हटा सकते हैं।
प्रे, जो प्रेशर होता है वो प्रेशर उठा नहीं पाते हैं।
आप समझिए ना, मैंने कहा कि ishan kishan, ठीक है, दोहरा शतक उन्होंने लगाया, आप उसे नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं। जिस तरीके का उनका भी फॉर्म चल रहा है आप उसे नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं।
बिल्कुल
एज अ बिहारी नहीं, एज एन इंडियन मैं कह रहा हूं कि आपके पास बहुत अच्छे प्लेयर्स है, आप shubman gill और ishan kishan जैसे प्लेयर्स को नजरअंदाज नहीं कर सकते, वो भी ये कहकर कि आपके दो चार मैचेस में फॉर्म अभी अप डाउन चल रहे हैं तो आपको नहीं खिलाएंगे। संजू सैमसन के भी तीन साल तक फॉर्म खराब थे, फिर भी आपने उन्हें मौका दिया, सीधी सी बात है।
बिल्कुल।
तो ishan kishan को फिर से वही चीज होगा कि छह सात महीने तक बिठा दिया जाएगा, उसके बाद एक दो मैचेस में खिलाए जाएंगे, वो अच्छा नहीं खेलेंगे तो फिर इनको ड्रॉप कर दिया जाएगा, और ऐसे करके धीरे धीरे करके इनका करियर खत्म हो जाएगा। जैसा आपको बताते हैं, करुण नायर हमारे पास एक प्लेयर थे, डेब्यू मैच में उन्होंने 300 प्लस स्कोर किया था टेस्ट मैच में। उनके बाद उसके बाद ये करुण नायर को एक मैच में खेलने का मौका नहीं मिला।
सुरेश रैना को साथ भी सेम यही हुआ था।
सुरेश,
सुरेश रैना को भी तमाम मैचों से हटाते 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 लास्ट में उन्होंने खुद संन्यास ले लिया।
आपको बताते हैं, Bhuvneshwar Kumar in swing out swing के बादशाह थे हमारे इंडियन टीम के गेंदबाज, उनको ड्रॉप कर करके कर करके आज की स्थिति ऐसी आ गई है कि लगा ऐसे रहा है कि उनकी जो रिटायरमेंट होगी वो बहुत ही गलत तरीके से होगी। देखिए, महेंद्र सिंह धोनी को हम गलत नहीं कहते हैं, लेकिन उस समय इंडियन मैनेजमेंट ऐसा था कि हमने बहुत सारे प्लेयर्स को खो दिया था जिनको अच्छा फेयरवेल भी नहीं मिल सका, जिसमें से हमारे सचिन तेंदुलकर हैं, जिनमें से गौतम गंभीर है, वीरेंद्र सहवाग, इरफान पठान है, यूसुफ पठान थे। ये सारे प्लेयर्स को हमने बेंच पर बिठा बिठा कर बर्बाद कर दिया। कहीं ना कहीं जब ये इनकी रिटायरमेंट की उम्र आई तो तैंतीस चौंतीस, जहां पर समझिए कोई रिटायरमेंट रिटायरमेंट का उम्र नहीं होता है, चालीस साल बयालीस साल तक लोग लेते हैं।
बिल्कुल।
सचिन तेंदुलकर ने भी तीस चालीस में, चालीस में लिया था। तो उस हिसाब से देखिए कि आप पच्चीस साल के युवा हैं ishan kishan, अगर आप उन्हें अभी मौका नहीं दीजिएगा तो आप अगर ये एक्सपेक्टेशन लेकर चल रहे हैं कि तीस साल के बाद अगर हम इन्हें मौका देंगे तो फिर गलत होगा ही।
आखिरकार अब ishan kishan के पास क्या-क्या रास्ते बचे हैं कि वो अपना उज्जवल भविष्य बना सके, क्योंकि वो ऐसे प्लेयर हैं कि जब भी वो ग्राउंड पे उतरते हैं तो रन बनाते हैं, लेकिन इस वक्त उनकी जो फॉर्म है वो काफी ज्यादा खराब चल रही है।
अब देखिए ना, कोई कोई भी आशा नहीं है। कहने का ये है कि उन्हें आप अगर ओडीआई के लिए बिठा रहे हैं तो आपको यही होगा ना कि आपको अगर ओडीआई खेलना है तो आपको ओडीआई में ही वो काबिलियत दिखानी होगी, लेकिन हमारे पास ओडीआई का कोई भी विकल्प नहीं है।
बिल्कुल।
आप देखिए, हमारे पास आईपीएल है बीस ओवर का, हमारे पास देवघर ट्रॉफी है, हमारे पास रणजी ट्रॉफी है, वो सारे टेस्ट है, हमारे पास ओडीआई का कोई भी विकल्प नहीं है।
नहीं है।
तो हम ishan kishan को कभी नहीं वो मैनेजमेंट देख पाएगी कि अगर पचास ओवर के मैच में इन्हें खिलाना है तो पचास ओवर के हिसाब से देखे। चलिए मानते हैं कि आईपीएल में उनका प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा, हाँ, तो वो बोलेंगे कि चलो बीस ओवर का ये मैच खेला है तो उसको बीस ओवर के मैच में खिला देते हैं, लेकिन ओडीआई का क्या, ओडीआई में तो आपने इन्हें बिठा दिया और पचास ओवर का विकल्प भी हमारे पास नहीं है।
ट्वेंटी ट्वेंटी में आप उतार लीजिए, ट्वेंटी ट्वेंटी में आ जाइए। बिल्कुल।
तो उसका तो आपके पास कहेंगे के एस भारत है, संजू सैमसन है और नए नए प्लेयर्स आपके पास हैं ही जो विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं, के एल राहुल भी विकेट कीपिंग करते हैं। तो इसका मतलब कि अब ishan kishan गए, उनको विकेट कीपर।
ऐसे ऐसे स्थिति में इस वक्त ishan kishan के दिल दिमाग का अगर हम बात करें तो क्या कुछ चल रहा होगा उनको, क्योंकि उनका करियर अब खत्म होते हुए दिख रहा है क्रिकेट में।
आपको बताते हैं, हमारे पास ऐसे ऐसे प्लेयर्स हैं ना जिनकी जिनके नाम किसी को नहीं पता होंगे, ठीक है, बहुत कम लोगों को पता होंगे। मोहम्मद कैफ थे, उनके साथ भी यही हुआ, यूसुफ पठान थे, उनके साथ भी यही हुआ, मोहम्मद शमी एक समय पे उनके साथ भी यही हुआ था, दिनेश कार्तिक के साथ भी यही हुआ, रॉबिन उथप्पा के साथ भी यही हुआ।
बिल्कुल।
हर किसी के साथ होता आया है क्योंकि उन्हें मौका नहीं मिलता है। हमारे पास आपको याद होगा एक बहुत ही बेहतरीन एक प्लेयर था जिसका नाम था मनीष पांडे।
बिल्कुल।
मनीष पांडे के साथ भी यही हुआ कि उन्हें बिठा बिठा कर बिठा बिठा कर उन्हें इस तरीके का बना दिया गया कि वो टी ट्वेंटी में अगर जीरो पर आउट होते हैं तो लोग समझ लेते हैं कि ये टी ट्वेंटी में जीरो पर आउट हो रहा है तो फिफ्टी ओवर में भी जीरो पर आउट होगा, टेस्ट में भी जीरो पर आउट होगा।
जीरो पर आउट होगा।
भाई परफॉर्मेंस देखो, ishan kishan का बयालीस का एवरेज है ओडीआई में, जितने मैचेस इन्होंने खेले हैं मात्र एक बार ये जीरो पर आउट हुए ishan kishan, मात्र एक बार।
बिल्कुल।
उसको नजरअंदाज आप नहीं कर सकते हैं, आप इनके बयालीस दशमलव एक छह एवरेज को नजरअंदाज नहीं कर सकते, आप इनके दोहरे शतक को नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं मात्र दो तीन खराब इनिंग की वजह से। अगर आप दो तीन खराब इनिंग को देखेंगे तो आपको viratkohli को यह चांस नहीं देना चाहिए था, उनके सात सौ से ऊपर दिन तक उनका फॉर्म खराब चला था।
अब अब ishan kishan को फॉर्म में लाने के लिए ज्यादा मेहनत करनी होगी, जमकर पसीने बहाने होंगे।
अभी देखिए हेड कोच rahuldravid head coach है, उन्होंने कहा कि ishan kishan को भी और कुछ मैचेस खेलने हो। काबिलियत दोहरे शतक से देखिए आप, शुरुआत में जब आपके पास वैसा ओपनर नहीं था, जैस वैसा विकेट कीपर नहीं था, तब आपने उसको, उस प्लेयर को बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया। जब आपके पास एक कीपर आ गया तो आप उस प्लेयर को हटा नहीं सकते हैं, सीधी सी बात है। आप उसको एक पोजीशन दीजिए, आप सूर्य कुमार यादव की जगह पर आपने viratkohli को खिलाया, सूर्य कुमार यादव को आप उसके एक नीचे खिलाते हैं, फिर आप हार्दिक पांड्या को उतारते हैं, फिर हार्दिक पांड्या को भी हटा देते हैं, फिर जविन ये जडेजा है आपके पास, हर आपके पास विकल्प इतना।
बिल्कुल। र,
अब ऋषभ पंत जब आएंगे इंजरी से तब उनको क्या होगा, हम बताते हैं आपको, हम अभी लिख कर देते हैं, मोहर मार कर दे सकते हैं कि ऋषभ पंत का करियर हो चुका है खत्म।
पक्का खत्म हो चुका है, क्योंकि उनको इंजरी के बाद आने के बाद किस पोजीशन पर आप खिलाएंगे। जब 110% फिट ishan kishan को आप नहीं खिला रहे हैं तो आप ऋषभ पंत को कैसे खिला सकते हैं?
सेम सेम जब युवराज सिंह के साथ हुआ था, जब वो कैंसर से उभर के सामने आए थे,
वही चीज है ना कि आप ऋषभ पंत को भी नहीं खिला सकते हैं। फिर ऋषभ पंत के समय भी आप यही कहेंगे कि ये फिट नहीं है, इसके जगह पर हमारे पास बहुत सारे प्लेयर्स हैं। और सबसे बड़ी ऋषभ पंत की एक गलती ही कहेंगे कि वो भी विकेट कीपर बल्लेबाज ही हैं, लेकिन उन्हें एक चीज का प्रॉफिट मिल जाएगा कि आपके पास कोई हीटर नहीं है, आपके पास left hand wicket keeper batsman नहीं है, और ऋषभ पंत लेफ्ट हैंड है।
लेकिन वो रिकवरी कितना जल्दी करते हैं ये भी तो देखने वाली बात होगी ना, क्योंकि जब वो वहां से आएंगे तो उनको जब ट्रायल लिया जाएगा तो रिकवरी उनका कैसा है तभी ना उनको भी उतारा जाएगा मैदान में।
हम्म। आपको याद होगा अभी तो खैर 25 के ishan kishan है, एक और प्लेयर है जो 22 23 22 साल का है और उसकी भी अभी समझिए कि वो 22 साल का है, वो उसकी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है, लेकिन उसकी भी क्रिकेट की जो पूरी लाइफ है वो बर्बाद हो चुकी है। देवदत्त पाडिक्कल आईपीएल में बहुत सही प्रदर्शन उन्होंने किया, ओपनर थे, आरसीबी की तरफ से खेलते थे तो, लेकिन राजस्थान रॉयल्स ने उन्हें उतारा सातवें पोजीशन पर।
अब अब देखिए, चलते चलते हम ऋषभ पंत पे आ जाते हैं।
हम्म।
ऋषभ पंत के लिए क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि वो जल्द से जल्द रिकवर करे, जल्द से जल्द मैदान में आए, उसके लिए उन्हें क्या क्या करना चाहिए इस वक्त?
देखिए ऋषभ पंत कर रहे हैं, ऐसा नहीं, ऋषभ पंत का आप पोस्ट वगैरह देखिएगा, स्टोरीज देखिएगा जो पोस्ट करते रहते हैं, उस पर साफ दिखता है कि वो रिकवरी कितनी फास्ट कर रहे हैं, कितनी तेजी से कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं वो भी समझते होंगे ना कि ये हर साल एक वर्ल्ड कप हमारे हाथ से छूट रहा है, आ, हम वापस से दिल्ली कैपिटल्स में जाएंगे जो हमें भरोसा कर कर हमें अपने साथ अभी भी बनाई हुई है। तो ऋषभ पंत रिकवरी कर रहे हैं और वो बहुत जल्द रिकवरी भी कर लेंगे। हम उनके कंट्रीब्यूशन को नहीं भूल सकते जो उन्होंने गाबा में किया था। ऑस्ट्रेलिया के सामने हम सर खड़े कर कर बोल सकते हैं कि हमने तुमसे गाबा का जो घमंड था वो छीना था ऋषभ पंत की वजह से ही, वो हम नहीं भूल सकते। इनका कंट्रीब्यूशन जो एक ओपनर हीटर, आज तक भारत को कोई ओपनर हीटर नहीं मिला था जो ओपनिंग भी करे और हिटिंग भी करे, लेकिन ऋषभ पंत मिला।
और ishan kishan?
ishan kishan की बात करें तो ishan kishan भी रिकवरी कर ही रहे, रिकवरी क्या, वो सही है, वो बंदा फिट है, लेकिन उनको आप 2-3 मैचेस में चांस दीजिए, आप उन्हें देखिए कि उनका परफॉर्मेंस कैसा रहता है। एवरेज के मुकाबले देखिए, 42 से कम अगर एवरेज है तब आप बोलिएगा।
जी हाँ, जिस तरीके से ishan kishan को लेकर इस वक्त पूरा बवाल देखने को मिल रहा है, उन्हें आखिरी अल्टीमेटम दिया गया कि आप जल्द से जल्द रिकवरी कीजिए, मैदान में आइए, नहीं तो आपका टाटा बाय बाय हो सकता है। अब उसके बाद देखने वाली बात होगी कि ये युवा बल्लेबाज जो लोगों के चेहरे पर मुस्कुराहट भर देता था, मैदान में उतरता था तो छक्का चौकों की बरसात कर देता था, अब उसके साथ और क्या कुछ देखने को मिलेगा। तो बने रहिएगा Eknews24 के साथ, दीजिएगा इजाजत, धन्यवाद।